जी मित्रों नमस्कार, Lakshya GS Cracker चैनल में आप सारे मित्रों का स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि R O A R O समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी की तैयारी में सारे लोग लगे हुए हैं और समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी की तैयारी आ, कर रहे हैं, लेकिन अलग अलग स्टेट के लोग हैं हमारे साथ में, ठीक है ना। हमारे साथ में उत्तर उत्तर प्रदेश के भी बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो उत्तर प्रदेश समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी की तैयारी कर रहे हैं और बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो उत्तराखंड से भी जुड़ रहे हैं, उत्तराखंड से भी हमारा कोर्स को लिया हुआ है और लगातार वो आंसर राइटिंग भी कर रहे हैं, लगातार निबंध लेखन भी कर रहे हैं और लगातार टेस्ट दे रहे हैं और अच्छे नंबर प्राप्त कर रहे हैं। आपको हम बता दें कि समीक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश की वैकेंसी तो जो आने वाली थी थोड़ा सा विलंब है, मतलब एक दो हफ्ते बाद अभी आएगी, मतलब अक्टूबर के फर्स्ट वीक में आएगी, लेकिन उत्तराखंड की वैकेंसी आ चुकी है। उत्तराखंड की वैकेंसी में क्या है खास हम लोग देखेंगे, उत्तराखंड की वैकेंसी में क्या क्या आपको तैयार करना है और क्या क्या चीज़ें आपकी जो है होनी चाहिए, उसकी सारी संपूर्ण जानकारी आपको हम इसमें देंगे। एक बार देखेंगे कंप्लीट इसमें पूरा का पूरा जानकारी मिल जाएगी। हम क्या चर्चा करेंगे, फॉर्म भरने की अंतिम तिथि क्या है, फॉर्म भरने की आयु क्या है और कौन भर सकता है यह फॉर्म को, परीक्षा में कितने पेपर होंगे और क्या है परीक्षा का सिलेबस और साथ में कब होगा एग्जाम, इन सारे पॉइंटों पर एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं ये जो उत्तराखंड जो है लोक सेवा आयोग ने जारी किया है, इसमें सबसे पहले हम बताना चाहेंगे आपको कि इसकी जो अंतिम तिथि है वो है उनतीस सितंबर, ठीक है ना। ये नोटिफिकेशन है और ये नोटिफिकेशन आपको हमारे लक्ष्य I A S Telegram channel पर आपको ये पूरा का पूरा नोटिफिकेशन मिल जाएगा, चाहे तो आप वहां से भी इसको पढ़ सकते हैं। लक्ष्य I A S Lakshya I A S Lucknow के टेलीग्राम चैनल पर आपको ये पूरा का पूरा नोटिफिकेशन की पी डी एफ मिल जाएगी। आप चाहें तो वहां से इसको डाउनलोड करके इसको अपना सुरक्षित रख लीजिएगा। जितने लोग इस फॉर्म को भर रहे हैं वो इस नोटिफिकेशन को जरूर सुरक्षित रख लें और उसके बाद फिर फॉर्म भरें तो ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है ना। तो इसकी जो अंतिम तिथि है वो आपकी जो है उनतीस सितंबर है और उनतीस सितंबर आप जान रहे हैं उनतीस सितंबर तक आपको फॉर्म भर देना है, ठीक है ना। और साथ में ये आठ सितंबर से इसका नोटिफिकेशन आ चुका है। परीक्षा शुल्क बहुत नॉर्मल है, आप इसको देख लीजिएगा, संपूर्ण जानकारी हम इसी में आपको देंगे। चलिए अगला इसमें जो है कौन कौन सी वैकेंसी है, कितने पद हैं, इसकी भी जानकारी इसी विज्ञापन में दिया हुआ है। और इस विज्ञापन में देखिए, अगर हम कहते हैं समीक्षा अधिकारी की जो वैकेंसियां हैं, रिक्तियां हैं, उनमें टोटल संख्या है एक सौ सैंतीस, मतलब एक सौ सैंतीस पोस्टें हैं। उत्तर प्रदेश की कितनी है, एक सौ इक्यासी जो संभावित पोस्टें अभी आयोग ने बताया था उसमें है, लेकिन ये संख्या बढ़ के दो सौ पचास से ऊपर हो चुकी है। ध्यान रखना है, दो सौ पचास से ऊपर वैकेंसी इसमें रिजल्ट आएगा। उत्तर प्रदेश वाली जो तो जितने लोग लगे हुए हैं वो पूरी तरह से लगे रहें और जब वैकेंसी आएगी तो उसका भी आपको जानकारी हो जाएगी। तो ये जो वैकेंसी है इसमें देखिए समीक्षा अधिकारी उत्तराखंड सचिवालय की भी है, समीक्षा अधिकारी लोक सेवा आयोग की भी है, समीक्षा अधिकारी राजस्व परिषद की है। अलग अलग इनका जो है क्राइटेरिया दिया है, कितने पद हैं, कितने पोस्ट हैं, इनकी डिटेल जानकारी आपको जो है हमारे टेलीग्राम चैनल से इस जो है विज्ञापन को डाउनलोड करके मिल सकती है। अगला इसमें क्या है कि <clears throat> इसमें सहायक समीक्षा अधिकारी की कुछ पोस्टें हैं, वो भी हमने इसमें मेंशन किया है। और समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी का ग्रेड पे क्या होता है, वेतन क्या होता है और कौन कौन सी अर्हताएं होनी चाहिए वो इसमें दिया हुआ। वेतनमान वही है सेम जो उत्तर प्रदेश का है, अड़तालीस सौ ग्रेड पे है इनका भी, और अड़तालीस सौ ग्रेड पे उत्तर प्रदेश का भी है, ठीक है ना। इसमें समीक्षा अधिकारी की उनसठ पोस्टें हैं, ये ध्यान रखना है। और जो सहायक समीक्षा अधिकारी की पोस्टें आगे दी हुई हैं उसमें अड़सठ पोस्ट हैं, तो लगभग लगभग बराबर का मामला है। बस एक अंतर है, उत्तर प्रदेश के जो लोग हैं उनकी शैक्षिक अर्हता में विश्वविद्यालय से स्नातक डिग्री तो होनी चाहिए, लेकिन कंप्यूटर में हिंदी टंकण की चार सौ की डिप्रेशन या की मतलब जो शब्द स्पीड होती है वो नहीं मांगा गया है। ये उत्तर प्रदेश में नहीं मांगा गया है, लेकिन उत्तराखंड में आपको कंप्यूटर टेस्ट भी देना पड़ेगा, ठीक है ना। और उसके बाद उन इसके बाद में जो कंप्यूटर टेस्ट होगा उसके बाद आपका एक टेस्ट होगा कंप्यूटर आधारित, ये भी टेस्ट होगा, ठीक है ना। ये जाना जाएगा आपसे कि भाई आप विंडो पे काम कर लेते हैं, इंटरनेट आप चला लेते हैं कि नहीं, एम एस वर्ड पे काम कर लेते हैं, एम एस एक्सेल पे काम कर लेते हैं कि नहीं, ठीक है ना, और एम एस पावर पॉइंट पे काम कर लेते हैं कि नहीं। तो जो विंडो है, जो आपका कंप्यूटर है, उसमें कंप्यूटर में जो वर्किंग नॉलेज होता है कि टाइपिंग का काम आता है कि नहीं, क्योंकि ये जो टाइपिंग होगी ये कंप्यूटर पे ही होगी, ठीक है। तो अगर कंप्यूटर पे आपको टाइपिंग आती है तो ये आपको परेशान होने की जरूरत ही नहीं है, पहले ही आ जाएगा, पहले ही आएगा तभी आप कंप्यूटर में टाइपिंग पास कर पाएंगे। तो इसकी कोई टेंशन नहीं, कोई झंझट नहीं है। तो आपको ये है कि हाँ, जो इसमें परीक्षा होती है उस परीक्षा को ध्यान रखना है कि क्या क्या इसमें पूछा जाएगा, ठीक है। बस ये है कि समीक्षा अधिकारी जो उत्तर प्रदेश का समीक्षा अधिकारी होता है उसमें टाइपिंग टेस्ट नहीं होती, कंप्यूटर नॉलेज नहीं होती। मेंस में एक सेगमेंट दस नंबर का जरूर आता है, लेकिन इसमें पूरा का पूरा टेस्ट आपसे सौ नंबर का लिया जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद हम क्या कर देखते हैं कि सहायक समीक्षा अधिकारी की सेम वही कंडीशन है जो सेम छियालीस सौ ग्रेड पे उत्तर प्रदेश के सहायक समीक्षा अधिकारी का है, ए आर ओ का है, वैसे ही ए आर ओ का छियासी छियालीस सौ ग्रेड पे यहाँ का भी है, उत्तराखंड का भी है। इसमें भी वही सेम कंडीशन है कि यहाँ पर भी कंप्यूटर अंग्रेजी में और कंप्यूटर हिंदी में टंकण मांगा जाएगा। हाँ, अगर आपको हिंदी आती है तो पास यही आवश्यक यही है, लेकिन इसका जो है ये अनिवार्य नहीं है। अगर आप इंग्लिश में फेल भी हो जाते हैं, इंग्लिश की टाइपिंग नहीं भी कर पाते हैं, तो ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं कि आपको सर्विस से बाहर कर दिया जाए, आपको नौकरी मिल जाएगी। और साथ में टेस्ट आपको पास करना है। हाँ, इनकी पास मार्किंग भी दी हुई है कि अगर किसी भी टेस्ट में जो एक मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स है वो आपके आने चाहिए। साथ में आयु की गणना देख लीजिए, जो आयु की गणना है वो थोड़ा सा अंतर है उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में। यहाँ पर क्या है, इक्कीस वर्ष से उत्तर प्रदेश में भी शुरू होती है, इक्कीस वर्ष में उत्तराखंड में भी शुरू हुई, लेकिन यहाँ पर चालीस वर्ष होती है, यहाँ पर बयालीस वर्ष है। आरक्षण के अकॉर्डिंग पाँच वर्ष की छूट, दस वर्ष की छूट भी अनुमन्य है, वो अलग अलग है। और ध्यान रखना है इसमें ये कि ये उत्तर प्रदेश जिस तरह से आरक्षण उत्तर प्रदेश के जो है अभ्यर्थियों के लिए लागू होता है, वैसे ही उत्तराखंड की इस पोस्ट में उत्तराखंड के अभ्यर्थियों के लिए ही आरक्षण लागू होगा, अन्यथा बयालीस साल की एज में आप तक फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद में अगला पॉइंट आता है सबसे महत्वपूर्ण, और इसी पॉइंट का सबको इंतजार है कि सर ये वैकेंसी जो आई है इसमें क्या सारे लोग फॉर्म भर सकते हैं, अदर स्टेट वाले भी फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं। तो ये स्पष्ट उस पेज में दिया हुआ है जिसमें स्पष्ट कहा गया है कि अगर आप उत्तर जो है आप अगर उत्तराखंड के हैं तो उत्तराखंड के सेवा योजन कार्यालय में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये वैकेंसी है समूह गा की, इस समूह गा के अंदर रखा गया है। और अगर आप उत्तराखंड के सेवा योजन कार्यालय में आपका पंजीयन है, रजिस्ट्रेशन है, तो आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है ना। अब ये ध्यान रखिए कि अगर आप उत्तर प्रदेश में भी रहते हैं और उत्तराखंड के हैं, वहाँ का आपका डोमिसाइल है और वहाँ का आपका रजिस्ट्रेशन है, तो आपको फॉर्म भरने को मिलेगा। अगर अदर स्टेट के हैं और उत्तराखंड के उसमें रजिस्ट्रेशन नहीं है तो आप नहीं भर पाएंगे, ठीक है ना। स्पष्ट सी बात है। और इसमें सारी चीज़ें स्पष्ट कर दी गई हैं कि उत्तराखंड शासनादेश का ये उल्लेख करते हुए कहा गया है कि जो लोग बाहर किसी राज्य में नौकरी करते हैं या किसी प्रकार से हुए हैं तो वहाँ का अनापत्ति प्रमाण पत्र लेकर के सेवायोजन कार्यालय में रजिस्टर्ड पंजीकरण करा सकते हैं, मतलब कराना अनिवार्य होगा। तो अगर आपका पंजीयन नहीं है तो फिर आप इस वैकेंसी को अदर स्टेट वाले फॉर्म नहीं भर सकते, इन the sense कि अगर आप उत्तराखंड के ही हैं तो ही फॉर्म भर पाएंगे। सबसे बड़ी बात तो ये उत्तराखंड वालों के लिए एक अच्छा सुनहरा अवसर है। बाहर वाले वैसे भी हट जाएंगे और बाहर वाले हटेंगे तो उत्तराखंड वाले बाजी मार जाएंगे। अब देखिए, जो परीक्षा होगी वो दो चरणों में होगी। दो चरणों में क्या, तीन चरणों में होगी। एक प्रारंभिक परीक्षा होगी, दूसरी मुख्य परीक्षा होगी, तीसरा प्रयोगात्मक परीक्षा होगी, टेस्ट सिर्फ जिसे कहते हैं। और यही स्थिति उत्तर प्रदेश में भी होती है। बस अंतर क्या है, यहां पर सामान्य अध्ययन और सामान्य बुद्धि परीक्षण प्री में पूछा जाएगा। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, एक सौ पचास प्रश्न होंगे, एक सौ पचास नंबर के होंगे, दो घंटे का पेपर होगा। अब यहां पर क्या है, उत्तर प्रदेश में, यूपी में आप जब देते हैं तो यहां पर जीएस और हिंदी पूछी जाती है, ठीक है ना। लेकिन इसमें हिंदी, उत्तराखंड में हिंदी नहीं है प्री में, सिर्फ जीएस पूछा जाएगा और उसमें रीजनिंग भी आएगी, ठीक है ना। और यहाँ एक सौ पचास का होता है, बस यहाँ एक सौ चालीस का होता है और यहाँ एक सौ साठ का होता है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश वालों को हिंदी अलग से पढ़नी पड़ेगी और जबकि हिंदी पढ़ेंगे तो थोड़ा सा आसानी जरूर हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये जीएस आप आराम से इसको कर सकते हैं, जीएस रीजनिंग, और इसकी क्लासें भी हमारे यहाँ रेगुलर चल रही हैं। चाहे तो ऑनलाइन जुड़ करके हमारी क्लासों को डेमो ले सकते हैं, अगर अच्छा लगे तो ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में क्या है, मुख्य परीक्षा का सामान्य अध्ययन पेपर, ये भी वस्तुनिष्ठ प्रकार का होगा, जिस तरह से उत्तर प्रदेश का होता है, ठीक है ना। अब उत्तर प्रदेश में भी वैकल्पिक पेपर होता है एक सौ बीस नंबर का और यहाँ पर क्या है दो सौ नंबर का आएगा, ठीक है ना। और फिर लिखित परीक्षा निबंध की और हिंदी संरचना की सेम जिस तरह से उत्तर प्रदेश में होती वैसे ही होगी, परंपरागत प्राकृतिक का होगा, ठीक है ना। और ये लिखित इसको कहते हैं, ये लिखित में पेपर होगा, ठीक है ना, लिखना पड़ेगा आपको। और ये सौ सौ नंबर के होंगे, सौ नंबर का निबंध आएगा और सौ नंबर की हिंदी आएगी। इसकी भी प्रॉपर क्लासें आपको मिल रही हैं और आप चाहें तो विजिट कर सकते हैं। सामान्य अध्ययन का भी कंप्लीट बैच आपको मिलेगा। बस सामान्य अध्ययन में एक चीज़ है कि अभी उत्तराखंड स्पेशल जो आएगा, मतलब उत्तराखंड की काफ़ी क्वेश्चन आएंगे, उत्तराखंड का जो पेपर जो जीएस आएगा उसकी क्लासें अभी नहीं हैं। अगर आपकी संख्या बढ़ी तो हम उत्तराखंड का ये जो है उत्तराखंड का पूरा का पूरा सेगमेंट कराएंगे। उसके बाद में प्रायोगिक परीक्षा इसमें होती है, कंप्यूटर आधारित ज्ञान परीक्षण, ठीक है ना। देखिए सौ नंबर का है, ठीक है, तो इसे भी आपको पास करना जरूरी है। अभी मैं इसके आगे बताऊंगा कि कितने परसेंट पास अगर आप मार्क्स लाते हैं तो कम से कम मिनिमम में कितने परसेंट आप पास हो जाएंगे, ठीक है ना। तो चलिए जरा देख लेते हैं कि इसके आगे क्या है और इसकी आ, क्या क्वालिफिकेशन, मिनिमम क्वालिफिकेशन मतलब मिनिमम जो अर्हता है क्या है। सामान्य अध्ययन का पूरा का पूरा सिलेबस दिया हुआ है, सामान्य विज्ञान, कंप्यूटर आधारित इतिहास है, भूगोल है, राज्य व्यवस्था है, समसामयिक घटनाएं हैं, उत्तराखंड इतिहास है, ठीक है ना। ये सारा कुछ दिया हुआ है। देखिए उत्तराखंड का पूरा का पूरा इतिहास, भूगोल सब दिया हुआ है। उसके बाद में जो मुख्य परीक्षा होगी उसका पहला पेपर दो सौ नंबर का होगा, उसका जी एस दिया हुआ है और साथ में ये कंप्लीट पूरा हो गया और साथ में हिंदी संरचना का। देखिए अब इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अभी तक जितने लोग हमसे जुड़े हुए हैं, ठीक है ना, जितने लोग हमसे जुड़े हुए हैं उन लोगों को हमने ये सारी चीज़ें हम करा रहे हैं। क्या क्या हिंदी संरचना में पांच प्रश्न आएंगे जिसमें उचित शीर्षक निकालना, सारांश निकालना और गद्यांश का को पढ़ना और ठीक है ना उसका रेखांकित अंशों की व्याख्या करना। सेम उत्तर प्रदेश की कंडीशन, यही क्वेश्चन वहां भी बनता है। सरकारी पत्र का सारणी अनुरूप सेम यही क्वेश्चन वहां भी बनता है। सरकारी पत्र जो पत्राचार में पत्र होते हैं, शासकीय, अर्धशासकीय कार्यालय ज्ञाप, कार्यालयादेश, विज्ञप्ति, टिप्पणी और परिपत्र, ये तीन सेगमेंट में पेपर यहाँ भी आता है। एक पेपर, एक जो लेटर आएगा वो पंद्रह नंबर को होगा। विधिवत क्लासें आपको इसकी भी मिल जाएंगी। शब्दावली अपने यहाँ पर जो उत्तर प्रदेश में है दस क्वेश्चन आते हैं, दस क्वेश्चन यू पी मतलब इंग्लिश से हिंदी, हिंदी से इंग्लिश, और यहाँ पर बारह बारह क्वेश्चन आएंगे बस, ठीक है ना। इसके आगे जो उत्तर प्रदेश में और भी कई चैप्टर हैं लेकिन उत्तराखंड में नहीं है, तो मतलब कम पढ़ना पड़ेगा उत्तराखंड वालों को और कम पढ़ने से अच्छा नंबर मिल सकता है, ठीक है ना। तो एक चीज से ध्यान रखेंगे। और साथ में क्या है कि सेम निबंध की प्रक्रिया भी सेम वही है। क्या निबंध आपके तीन घंटे का पेपर, तीन निबंध लिखने हैं, कुल तीन निबंध लिखने हैं और पहले खंड से एक निबंध करना है, कोई भी सांस्कृतिक, साहित्यिक, सामाजिक क्षेत्र, राजनीतिक क्षेत्र से, विज्ञान, पर्यावरण, प्रौद्योगिकी, आर्थिक क्षेत्र और कृषि व्यापार क्षेत्र से छह सौ शब्दों में लिखना है। इतने ही शब्दों में आपको उत्तर प्रदेश में भी लिखना होता है, ठीक ना। खंड एक से भी एक, खंड दो से भी एक, खंड तीन से भी एक, सबसे एक एक करना है। और यहाँ पर जो तीन खंड दिए हों इसमें से मतलब नौ पूरे निबंध आएंगे, नौ में से एक यहाँ से उठाना, एक यहाँ से उठाना, एक यहाँ से उठाना, तीन निबंध लिखेंगे और टोटल आपको जो है सौ नंबर मिल जाएंगे। ये रहा रिटर्न, मतलब मुख्य परीक्षा का ये पेपर है। और साथ में अब क्या है कि ये जो टंकण परीक्षा है वो भी आपकी कंप्यूटर में होगी, तो इसे भी बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा कि टंकण परीक्षा भी अनिवार्य है और ये वैकल्पिक है। इंग्लिश में अगर आप वैकल्पिक है, अगर आप इंग्लिश में देना चाहते हैं तो ठीक है, अधिमानी मिल जाएगा, और लेकिन हिंदी का अनिवार्य है, हिंदी पास करना जरूरी है, चाहे समीक्षा अधिकारी हो चाहे समीक्षा सहायक समीक्षा अधिकारी हो, ठीक है ना। तो इसके बाद एक टेस्ट आपका और होता है जिसे आप कहते हैं कंप्यूटर टेस्ट। तो इसमें आप देखिए प्री में भी आपके हर एक पेपर का मतलब हर एक कैटेगरी वाइज कम से कम न्यूनतम अर्हता इतने अंक आपको प्राप्त करने जरूरी हैं, जिसमें अनारक्षित के लिए पैंतीस सब पैंतीस जो है नंबर होने चाहिए, पिछड़ा वर्ग के लिए तीस कमजोर, आर्थिक रूप से कमजोर के लिए तीस और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पच्चीस नंबर अगर पाते हैं तो ही आप क्वालिफाई होंगे मेंस के लिए। मेंस में भी वही स्थिति है, जब आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा तो मेंस में भी कम से कम पैंतालीस नंबर, चालीस नंबर, चालीस नंबर और पैंतीस नंबर आरक्षण के अकॉर्डिंग ये भी आपको प्राप्त करना जरूरी है। ये स्थिति आपको उत्तर प्रदेश में भी देखने को मिलेगी और यही आपको उत्तराखंड में भी देखने को मिलेगी। तो ठीक है मित्रों, सारी जानकारी के लिए आ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ये जो पी डी एफ है पूरा का पूरा नोटिफिकेशन हमारे लक्ष्य आई ए एस लखनऊ के टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा। ठीक है, जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जय हिंद, नमस्कार।